हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज के इस वीडियो में hindi vyakaran के 40 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे। और ये जो 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। और इस 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न को अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो आपका hindi vyakaran में 10 नंबर पक्का हो जाएगा, ये हमारा गारंटी है। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और हमारे वेबसाइट पे ऑनलाइन टेस्ट चल रहा है, तो अभी तक आप टेस्ट नहीं दिए हैं तो जाके टेस्ट दे लीजिएगा। अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना नहीं आता है तो वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे कि आप लोग ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आपको बोलना है कि सर मुझे ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि हिंदी वर्णमाला में स्वरवर्ण कितने हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए, और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार-बार पूछा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि हिंदी वर्णमाला में स्वरवर्ण कितने हैं, तो स्वरवर्ण 11 होते हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि व्यंजन वर्ण कितने होते हैं, तो व्यंजन वर्ण 33 होते हैं, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है। यहाँ पे आपको बताना है कि हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है। तो जो हिंदी भाषा होती है ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि अंग्रेजी भाषा किस लिपि में लिखा जाता है, तो रोमन लिपि में लिखा जाता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि निम्नांकित में भाववाचक संज्ञा कौन है। इसमें से आपको बताना है कि भाववाचक संज्ञा कौन है। तो भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं, तो जिससे भाव का पता चलता है उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। तो यहाँ पे बचपन भाव को दिखाता है, तो यहाँ पे बचपन भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि निम्नांकित में द्रव्यवाचक संज्ञा कौन है। इसमें से आपको बताना है कि द्रव्यवाचक संज्ञा इसमें से कौन है। तो द्रव्यवाचक संज्ञा किसे कहते हैं, तो जिससे द्रव्य का पता चलता है उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। तो यहाँ पे घी क्या हो जाएगा, द्रव्यवाचक संज्ञा हो जाएगा। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर।
पाँच नंबर प्रश्न है कि संज्ञा के कितने भेद होते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि संज्ञा के कितने भेद होते हैं, तो संज्ञा के पांच भेद होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि किसी वस्तु या प्राणी का संपूर्ण जाति का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि किसी वस्तु या प्राणी का संपूर्ण जाति का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं, तो जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि किसी धातु या द्रव्य का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि किसी धातु या द्रव्य का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं, तो द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि वचन के कितने भेद हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि वचन के कितने भेद होते हैं और ये भी प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। तो वचन के दो भेद होते हैं, यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। पहला होता है एक वचन और दूसरा होता है बहुवचन, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि आसमान में चिड़िया उड़ रही है, इस वाक्य में बहुवचन बताएं। यहाँ पे आपको बताना है कि आसमान में चिड़िया उड़ रही है, इसमें बहुवचन कौन सी है। तो यहाँ पे देखिए चिड़ियाँ यहाँ पे क्या है, बहुवचन है, यानी एक साथ बहुत सारी चिड़ियाएं उड़ रही हैं आसमान में, तो यहाँ पे चिड़िया क्या हो जाएगा, बहुवचन हो जाएगा। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि शब्द के उसके एक या अनेक होने का बोध को क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि शब्द से उसके एक या अनेक होने का बोध होता है तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे वचन कहते हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और वचन कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है एक वचन और दूसरा होता है बहुवचन, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि निम्नांकित में एक वचन कौन है। इसमें से आपको बताना है कि एक वचन कौन है। तो यहाँ पे देखिए बहु क्या है, ये एक वचन है, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर।
बारह नंबर प्रश्न है कि जिन शब्दों से स्त्रीवाचक या पुरुषवाचक होने का प्रकट होता है उसे क्या कहते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपका बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि जिन शब्दों से स्त्रीवाचक या पुरुषवाचक होना प्रकट होता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे लिंग कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि लिंग के कितने भेद हैं। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि लिंग के कितने भेद होते हैं, तो लिंग के दो भेद होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते हैं, तो पुल्लिंग कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। व्याकरण के काफ़ी महत्वपूर्ण चालीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि स्त्री जाति के बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि स्त्री जाति के बोध कराने वाले शब्दों को क्या कहते हैं, तो स्त्रीलिंग कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयुक्त होता है उसे क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि संज्ञा के स्थान पर जिस शब्द का हम प्रयोग करते हैं उसे क्या कहते हैं, तो उसे सर्वनाम कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि कोई शब्द में कौन सा सर्वनाम है। यहाँ पे आपको बताना है कि कोई शब्द में कौन सा सर्वनाम है, तो कोई से क्या पता चलता है, तो अनिश्चितता का बोध होता है। तो ये कौन सा शब्द है, तो यहाँ पे देखिए कोई जो शब्द है ये कौन सा सर्वनाम है, तो ये कौन सा सर्वनाम है, तो ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर।
उन्नीस नंबर प्रश्न है कि जिस सर्वनाम का प्रयोग कहने वाला या बोलने वाला अपने लिए करता है उसे कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि जिस सर्वनाम का प्रयोग कहने वाला या बोलने वाला अपने लिए प्रयोग करता है उसे क्या कहते हैं, तो प्रथम पुरुष कहते हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि सुनने वाले के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि सुनने वाले के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, तो मध्यम पुरुष कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि जिस सर्वनाम का प्रयोग प्रश्न करने के लिए किया जाता है उसे क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि जिस सर्वनाम का प्रयोग प्रश्न करने के लिए करते हैं उसे क्या कहते हैं, तो प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि जिस सर्वनाम से स्वयं या निज का बोध हो उसे क्या कहते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जिस सर्वनाम से स्वयं या निज का बोध हो उसे क्या कहते हैं, तो निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि निम्नांकित में प्रथम पुरुष कौन है। इसमें से आपको बताना है कि प्रथम पुरुष कौन है। तो यहाँ पे देखिए प्रथम पुरुष हम हो जाएगा, तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल भी सही हो जाएगा। और मैं भी क्या होता है, प्रथम पुरुष होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि निम्नांकित में मध्यम पुरुष कौन है। इसमें से आपको बताना है कि मध्यम पुरुष कौन है। तो यहाँ पे तुम क्या हो जाएगा, आप क्या हो जाएगा, ये मध्यम पुरुष हो जाएगा। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि विशेषण के कितने भेद होते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि विशेषण के कितने भेद होते हैं, तो विशेषण के चार भेद होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि चार लीटर दूध कौन सा विशेषण है। यहाँ पे आपको बताना है कि यहाँ पे एक वाक्य दिया गया है चार लीटर दूध, इसमें इस वाक्य को आपको बताना है कि, कि इसमें कौन सा विशेषण है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आगे चार है, तो ये कौन सा विशेषण होगा, तो ये संख्यावाचक विशेषण होगा। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर।
सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि वाच्य के कितने भेद हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि वाच्य के कितने भेद होते हैं। तो वाच्य के कितने भेद होते हैं? तो तीन भेद होते हैं, इसे आपको याद रखना है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि क्रिया को करने में जो समय लगता है उसे कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि क्रिया को करने में जो समय लगता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे काल कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि भविष्य में होने वाली क्रिया को कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि भविष्य में होने वाली क्रिया को क्या कहते हैं, तो भविष्यत कहते हैं। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि काल के कितने भेद हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि काल के कितने भेद होते हैं, तो काल के तीन भेद होते हैं। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। पहला होता है वर्तमान काल, दूसरा होता है भूतकाल और तीसरा होता है भविष्य काल। तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि वर्तमान काल के कितने भेद हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि वर्तमान काल के कितने भेद होते हैं, तो वर्तमान काल के पांच भेद होते हैं। इसे आपको याद रखना है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार-बार पूछा जाता है, तो इसे आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि भूतकाल के कितने भेद हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि भूतकाल के कितने भेद होते हैं, तो भूतकाल के छह भेद होते हैं। इसे आपको याद रखना है और ये भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है, इसे आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि भविष्य काल के कितने भेद हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि भविष्य काल के कितने भेद होते हैं, तो भविष्य काल के तीन भेद होते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि जो क्रिया की उत्पत्ति में सहायक हो उसे क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि जो क्रिया के उत्पत्ति में सहायक होता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे कारक कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि क्रिया के करने वाले को क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि क्रिया के करने वाले को क्या कहते हैं, तो कर्ता कहते हैं। इसे आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि कर्ता का कारक चिन्ह बताएं। यहाँ पे आपको बताना है कि कर्ता का कारक चिन्ह क्या होता है, तो कर्ता ने होता है, कर्म को होता है। तो यहाँ पे देखिए कर्ता क्या है, ने है, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर।
सैंतीस नंबर प्रश्न है कि राम ने रावण को मारा, इस वाक्य में कौन दो कारक चिन्ह है? यहाँ पे आपको बताना है कि राम ने रावण को मारा, तो यहाँ पे दो यहाँ पे कारक चिन्ह है, एक ने है एक को है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ने और को कौन सा दो कारक है, ये आपको यहाँ पे बताना है। तो कर्ता ने होता है और कर्म क्या होता है, को होता है। तो पहला कर्ता है और दूसरा कर्म है, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि कारक के कितने भेद हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में पूछा गया है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि कारक के कितने भेद हैं। तो कारक के कितने भेद होते हैं, तो कारक के आठ भेद होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि संधि का अर्थ होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि संधि का अर्थ क्या होता है। तो संधि का अर्थ यहाँ पे देखिए मेल होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि संधि के कितने भेद हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि संधि के कितने भेद होते हैं। तो संधि के तीन भेद होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हिंदी व्याकरण के 40 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बता चुके हैं, तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के ज़रूर याद कर लीजिएगा। अगर इसे आप लोग बढ़िया तरीके से पढ़ लीजिएगा तो आपका 10 नंबर पक्का हो जाएगा, ये हमारा गारंटी है। और अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब हम यहाँ पे आपको बताएंगे कि आप लोग ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो सभी के फ़ोन में होता है क्रोम और गूगल, तो दोनों में से किसी एक को आपको ओपन कर लेना है, खोल लेना है। जैसे ही यहाँ पे आपका क्रोम या गूगल ओपन हो जाता है तो यहाँ पे देखिए एक सर्च बॉक्स दिखता है, तो इसमें बस आपको लिखना है ask class, A S के और फिर आपको C L A double S, बस आपको ask class लिख के सर्च कर देना है। तो जैसे ही सर्च कीजिएगा यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ जाएगा ask class, तो इस पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा यहाँ पे देखिए ask class का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप लोग ऑनलाइन टेस्ट लगा सकते हैं और यहाँ से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको टेस्ट लगाना है तो इस टेस्ट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग टेस्ट वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे डेली लाइव टेस्ट ओपन हो जाएगा और रोज़ाना यहाँ पे सात बजे से टेस्ट स्टार्ट हो जाता है और हम ग्रुप में बता देते हैं, जब टेस्ट अपडेट हो जाता है तो बच्चे जाके वहाँ पे टेस्ट देते हैं। तो ऐसे ही आपको टेस्ट देना है और रोज़ाना टेस्ट होता है तो आप लोग रोज़ाना टेस्ट दीजिए और सभी विषयों का टेस्ट होता है तो आप लोग सभी विषयों का टेस्ट दीजिए। तो सबसे ऊपर वाला सबसे पहले आपको टेस्ट देना है। अगर आपको नीचे वाला भी मन करे टेस्ट देने के लिए तो आप लोग दे सकते हैं। तो ऊपर वाले पे क्लिक करेंगे तो हमारा टेस्ट ओपन हो जाएगा और जैसे ही टेस्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा, यहाँ पे देखिए आपको नीचे में आना है और यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार्ट। तो बस स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नाम पूछ रहा है, तो यहाँ पे आप लोग अपना नाम लिख दीजिएगा, उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिएगा। तो जैसे ही आप लोग नेक्स्ट कीजिएगा तो ये टेस्ट ओपन हो जाएगा। इस टेस्ट में टोटल यहाँ पे 20 प्रश्न हैं और यहाँ पे देखिए जो टेस्ट है इसमें यहाँ पे देखिए प्रत्येक प्रश्न का चार आपको ऑप्शन मिलेगा, जिसमें से एक सही है। सही वाले ऑप्शन पे आप लोग टिक कीजिएगा तो ग्रीन हो जाएगा, अगर गलती हुआ तो वो रेड हो जाएगा। तो यहाँ पे पहला प्रश्न है कि चंद्रगुप्त किस वंश के संस्थापक हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं ये किस वंश के संस्थापक हैं। तो मौर्य वंश के संस्थापक हैं, तो देखिए सही हो गया तो ग्रीन हो गया। अब यहाँ पे आपको दूसरा क्वेश्चन लाना है तो आपको नेक्स्ट दबाना पड़ेगा। तो नेक्स्ट आप लोग जैसे ही दबाइएगा यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दूसरा क्वेश्चन है कि कर्ण के कवच कुंडल की क्या विशेषताएं थी, तो उसे भेदा नहीं जा सकता था। लेकिन हम यहाँ पे देखिए यहाँ पे सी वाले ऑप्शन पे टिक करते हैं कि वह अति लघु था, तो देखिए गलत हो जाएगा और जो सही आंसर है वो आपको ऐसे बताएगा। तो ऐसे आपको क्या करना है, टेस्ट देना है। तो टेस्ट आप लोग दे लीजिएगा, लास्ट में आपको रिजल्ट भी बता देगा। उसके बाद अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो डाउनलोड पीडीएफ पे आपको क्लिक करना है और डेली रात आठ बजे एक पीडीएफ आपको दिया जाता है, तो आप लोग ज़रूर पीडीएफ को लीजिए और पढ़ाई कीजिए। यहाँ पर देखिए बहुत सारा पीडीएफ अपलोड कर चुके हैं और ये बिल्कुल फ्री होता है, तो आप लोग यहाँ पे आइए और पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। और जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ होता है तो यहाँ पे आप लोग न्यूज़ भी देख लीजिएगा और उसको न्यूज़ को अगर आपको पढ़ना है तो आप लोग क्लिक करके यहाँ पे न्यूज़ भी पढ़ सकते हैं। अगर आपको क्वेश्चन बैंक पढ़ना है तो यहाँ पे देखिए साइंस, यहाँ पे देखिए पूरा सब्जेक्ट का यहाँ पे क्वेश्चन बैंक है। अगर आपको सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव पढ़ना है तो यहाँ से आप लोग सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव भी पढ़ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये क्लास आपको काफ़ी अच्छा लगा है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.